मेरे प्रिय सज्जनों, आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ, ये लग्न कुंडली के अंदर मांगलिक दोष इतना डरावना और अनिष्टकारी क्यों होता है। वास्तव में देखा जाए तो ये विशेषकर जातक के दाम्पत्य जीवन के लिए बड़ा भयंकर और अनिष्टकारी होता है। इसे अनदेखा कर वर वधु के शादी का मिलान कर दिया जाए, यदि दोनों की शादी करा दी जाए तो उनका जीवन वास्तव में खतरे में पड़ जाता है। यहाँ तक यह दोष वधु के है और वर के नहीं है, और जबरन शादी कर दी जाए तो वधु तीन साल के अंदर भीतर वो विधवा हो जाती है। प्राय यह देखा जाता है कि वधु वाले धनाढ्य घराने के बच्चे को देखने के लालच में अपनी बच्ची को शादी कराते देखे गए हैं, जिससे उनका खामियाना स्वयं को तो भरना ही पड़ता है, बच्ची को भी भुगतना पड़ता है विधव्यता के कारण। ऐसे मांगलिक वधु पक्ष से कितने ही लोग मेरे पास आते हैं, कहते हैं पंडित साहब ये मिलान कर दो आप। नहीं, ना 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 ना, ऐसा गलत काम कभी नहीं किया जा सकता है। आगे वाला परिवार अच्छे खासे पैसे वाला है और अच्छे घराने का है वो, या उन्हें मैं दुत्कार करके वापस भेज देता हूँ, कभी नहीं करता हूँ ऐसा। अब ये मांगलिक दोष होता क्या है इसे आप जान लें। आप ये तो जानते हैं कि कुंडली, लग्न कुंडली देख रहे हैं तो उसमें ये कहाँ पर होता है मांगलिक दोष। ये लग्न कुंडली में, जिसकी लग्न कुंडली में एक, एक चार आठ नहीं सात आठ और बारह बारहवीं यानी भाव के अंदर, घर के अंदर अगर मंगल बैठा है, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, वो मांगलिक कहलाता है। यदि ऐसा योग वर वधु के मिलाप करते समय मिल जाता है तब तो यह दोष मिट जाता है। उदाहरण के तौर पर आप बड़े ध्यान से समझना इसको। यदि वधु की कुंडली में चार चौथे भाव में मंगल बैठा है, ये चौथे भाव में मंगल बैठा है, और वर की लग्न कुंडली में एक, एक चार सात आठ बारह, इसमें किसी में भी मंगल बैठा है तो ये मिलान हो जाता है। और इसमें आपको मतलब उलझने की जरूरत नहीं है, इतना सरल है ये। आप देख सकते हैं, आराम से मिलान कर सकते हैं आप। हम्म। आज देखो आपके ये और दूसरा विकल्प क्या है इसमें? यदि इन्हीं स्थानों में एक चार एक चार सात आठ बारह, इसमें अगर मान लो कोई पाप ग्रह बैठा हो, शनि, राहु, केतु, एक भी बैठा हो तो भी मांगलिक दोष का शमन हो जाता है, निराकरण हो जाता है। तीसरा विकल्प क्या है? यदि मंगल अपनी ही राशि में बैठा हो, अगर मान लो ये पहला भाव ये मंगल का ही है, मेष राशि का, और इसी में मंगल बैठा है तो भी शमन हो जाता है। और बारहवीं, अगर ये बारहवीं, ये बारहवां घर अगर धनु राशि का है ना मंगल बैठा हुआ है तो भी इसका शमन हो जाता है। यदि आठवीं राशि कर्क की हो, ये आठवीं राशि ये कर्क या कर्क राशि हो, यानी आठवां भाव कहलाता है, एक से गिनने पर ये आठवां भाव, और यहाँ पर अगर कर्क राशि और मंगल बैठा हो तो भी समन हो जाता है। और सातवें भाव की राशि मकर हो, ये पति पत्नी के भाव की, यहाँ पर मकर राशि दस नंबर की राशि हो, मकर राशि, तो भी इसका समन हो जाता है। चौथा विकल्प क्या है? यदि दोनों में से किसी की लग्न कुंडली में अर्थात प्रथम भाव में या प्रथम भाव में गुरु या शुक्र बैठा हो और उनकी दृष्टि सातवें घर पति पत्नी के घर पर दृष्टि, शुभ दृष्टि अगर इनके ऊपर पड़ रही है तो भी ये संबंध, ये निराकरण इसका हो सकता है। और इस दोनों में से किसी भी लग्न कुंडली में गुरु ये हो गया। और पांचवा क्या है कि विधवा योग। यदि कन्या की लग्न कुंडली के आठवें भाव में कोई भी पाप ग्रह बैठा है, ये वधु के ये आठवें घर में यहाँ पर अगर कोई पाप ग्रह बैठा है तो उसका विधवा होना निश्चित है। इसका पंडितों से समन करवा दीजिए आप जरूर। यदि सातवें सप्तमेश का मालिक शुक्र, ये सातवीं राशि वृषभ, ये क्या इतने ये तुला राशि है सातवीं, इस इसका मालिक शुक्र अगर मान लो छठी राशि में या आठवीं में या बारहवीं में अगर यहाँ पर बैठा है तो भी विधवा योग बनता है, इसका भी समन करा ले आप। और यदि कन्या की लग्न कुंडली में सातवें घर में एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सातवें घर में अगर सूर्य बैठा है कन्या के, तो पति द्वारा वो त्याग दी जाती है। आ, अब मैं आप सभी से गुजारिश करूँगा, जब भी आप अपने बच्चों की शादी कराएँ, मेल मिलाप करें, उस समय न तो कोई कुंडली में उलटफेर करें, न ही कोई सूचना छिपाएँ, क्योंकि आपके बच्चों का भविष्य अंधकारमय बन सकता है और फिर आपको पछताना नहीं पड़े। इसलिए स्पष्ट जहाँ भी आप मिलान करने जाओ तो सही सूचना देवें आप पंडित जनों को या कंप्यूटर वाले को। आ, ये अवश्य ध्यान रखें, बच्चों के जीवन के प्रति कभी खिलवाड़ न करें। धन्यवाद।